हेलो दोस्तों, मैं Aashutosh Kumar और आप देख रहे हो sabka knowledge यूट्यूब चैनल। आज Class 12 का English स्टार्ट करने जा रहे हैं मेरे दोस्त। आप लोग का एग्जाम भी खत्म हो चुके हैं, लास्ट है, सब कुछ एंड है, तो क्यों ना स्टार्ट कर दिया जाए। और क्लास इलेवंथ का कल खत्म हुआ था chapter 1, और आप लोग का स्टार्ट करेंगे। इसके बाद उन लोग का एमसीक्यू बच चुका है, आप लोग का भी एमसीक्यू देंगे, लेकिन चैप्टर खत्म होने के बाद इसके बाद समरी भी देंगे, सब कुछ देंगे। चैप्टर के पहले line by line एक्सप्लेन कर देते हैं। एग्जामिनेशन जब निकट आएंगे ना तो समरी वगैरह करके रिवीजन करवा देंगे। अभी चैप्टर का स्टार्ट करते हैं। इकोनॉमिक्स का 1 यूनिट कंप्लीट है, उसका क्या बोलते हैं क्वेश्चन आंसर सब कुछ कंप्लीट है, तो उसको आप देखिए, प्लेलिस्ट मिल जाएगा सब कुछ, लिंक डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में कहीं भी लिंक मिल जाएगा, आप लिंक से जाकर उसको देख सकते हैं। फर्स्ट चैप्टर में आपको flamingo का जो बोले थे मेन बुक है, दो बुक जो क्या बोलते हैं सिलेबस डाल दिए, देखिए सिलेबस दो बुक है ना, flamingo एंड विस्तास। तो विस्तास आपका सप्लीमेंट्री रीडर है एंड flamingo क्या है आपका मेन टेक्स्ट बुक है। तो flamingo का first book the last lesson, first chapter is the last lesson, यानी पहला चैप्टर पढ़ना है और फर्स्ट चैप्टर क्या नाम है, last lesson. <laughs> मतलब समझ रहे हैं बात को, last lesson नहीं पढ़ रहे हैं, last lesson चैप्टर का नाम है। line by line एक्सप्लेनेशन देखें, एक एक वर्ड को समझा देंगे मेरे दोस्त, क्योंकि अगर आप नए नए वर्ड सीखिएगा तो नया नया वर्ड सीखिएगा तो एग्जामिनेशन हॉल में काम देगा, लिखने में मदद देगा। अब मान लीजिए पुराना वर्ड कब तक लेकर चलिएगा, नया नया वर्ड सीखिए, एक एक वर्ड को लाइन को समझिए, उससे स्टोरी को समझने में आसानी होगा। अगर लाइन वर्ड समझे रहेंगे ना तो क्वेश्चन आंसर पकड़ने में, समझने में हर एक चीज़ आसानी होता है। और केवल समरी वाइज पढ़ के जाइएगा तो वहाँ पे नया नया वर्ड देखने को मिलेंगे तो दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव एक एक वर्ड को समझते चलना है। सब्जेक्टिव में तो और अंदर से उठा के दे देगा, कहीं से लाइन उठा के दे देगा, तो वर्ड पढ़े रहिएगा तब ना, तो समझे रहिएगा तब ना। इसीलिए बोल रहे हैं कि पहले line by line पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग जो भी बोलिएगा समरी वगैरह भी जैसा भी होगा, लेकिन पहले डिटेल में पढ़ना है क्योंकि अभी हम लोग पास बहुत टाइम है। तो चलिए एक दो मिनट आप लोग का टाइम वेस्ट किए तो बस डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। और वही आप लोग का Class 12 का JAC board term 1 के लिए चल रहा है, तो यहाँ तो ऑब्जेक्टिव भी आएंगे, तो ऑब्जेक्टिव आएंगे तो फिर भी हम लोग को चैप्टर को पढ़ना होगा, ताकि कहीं से कोई भी वर्ड आए, नया नया वर्ड सीखेंगे, नया नया लाइन एक वर्ड को समझेंगे, स्टोरी को समझेंगे। और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपका हिस्ट्री बेस्ड स्टोरी है। इसमें कहानी देखेंगे ना कि कैसे फ्रांस और जर्मनी में युद्ध हुआ था। जर्मनी पार्ट था पर्सिया का, तो पर्सिया और फ्रांस में युद्ध हुआ था, तो उसी के बीच में कैसे वहाँ पे मतलब क्या बोलते हैं कब्जा कर लिया गया था फ्रांस के कोई जगह पे। लोरेंज एंड अल्जाक दो जो दो प्लेस थे, पढ़ेंगे आगे, तो उसी प्लेस पे किसका, जर्मनी का, यानी कि पर्सिया का। पर्सिया पहले पार्ट था, पर्सिया में पोलैंड आ जाता है, जर्मनी आ जाता है, कुछ कुछ ऑस्ट्रिया का पार्ट आ जाता है, तो यही सब मिल के पर्सिया बनते थे। और पर्सिया का कब्जा हो जाता है किस पे, फ्रांस पे। तो इसी के दोनों के बीच में युद्ध हुआ था, तो युद्ध के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। और युद्ध पे मैंने कम पढ़ेंगे, यहाँ पे हम चैप्टर देखेंगे last lesson, मतलब कि क्लास में कैसे स्टडी होता है ना, तो स्टडी के दौरान last lesson टीचर कैसे, मतलब last lesson जो टीचर है शिक्षक कैसे लेते हैं, कैसे स्टूडेंट रिएक्ट करता है, क्या क्या होता है क्लास में ना, उसको देखेंगे। क्योंकि फ्रांस का वह लास्ट क्लास रहता है, इसीलिए last lesson बोला जाता है, क्योंकि अगले दिन से जर्मनी का वहाँ पर कब्जा हो जाएगा, क्योंकि युद्ध में हार चुका है फ्रांस। तो इसी के बारे में थोड़ा सा देखना होगा। तो इस मैंने हिस्टोरिकल स्टोरी है, लेकिन बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझने को मिलेगा। अपना लैंग्वेज बेस्ड है, कैसे अपना मातृभूमि को बचाना चाहिए, कैसे हम लोग को जो लैंग्वेज होता है ना, इंडियन लैंग्वेज है, तो दूसरा कंट्री यहाँ पे कब्जा कर लेता है तो उसका अपना लैंग्वेज चलाने लगेगा। तो कैसे हम लोग को सहन करते हैं दूसरा कंट्री का भाषा अपने पर थोपा जाता है जब ना, तो बहुत लोग प्रेशर में हो जाते हैं उस समय। तो कैसे कैसे क्या सिचुएशन हुआ होगा उसको पढ़ेंगे, स्टूडेंट कैसा रिएक्ट करते हैं उसको देखेंगे, टीचर कैसा रिएक्ट करते हैं, क्या सोसाइटी समाज रिएक्ट करता है ना, तो सब कुछ देखेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाला है मेरे दोस्त। थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दिया कैसे क्या होने वाला है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले ऑथर के बारे में देख लेते हैं कि आखिर ऑथर जो है उनको क्या कह रहे हैं। कहीं से भी क्वेश्चन देता है ना, ऑथर वगैरह से कम देता है, लेकिन थोड़ा सा देखने में आसान होता है, समझने में कहानी आसान होता है। तो आसान होता है तो हम लोग आसान करते चलना, कोई भी टफ कहीं से हल्का सा भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि घर पे पढ़ रहे हैं, घर पे हम लोग आराम से पढ़ते हैं। स्कूल में जाएंगे क्या बोलते हैं, जब क्लास एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे तो वहाँ पे तो आराम से रहते नहीं है, टाइम कम रहता है, तो क्यों ना घर पे आराम से पढ़ लें, वहाँ पे आराम से एग्जामिनेशन हॉल में आराम से <laughs> दिया जाएगा, मतलब कोई टेंशन नहीं लिया जाएगा, ठीक है। देखिए इसका प्रोनाउंसिएशन बहुत सारे स्टूडेंट गलत करते हैं, क्या पढ़ेंगे, अल्फोंस डाउडेट, ये जो प्रोनाउंसिएशन करेगा स्टूडेंट तो गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन जो सही उच्चारण है अल्फोंज डूडेट, ठीक है, अल्फोंज डूडेट। तो राइटर का नाम है अल्फोंज डूडेट और चैप्टर का नाम है the last lesson, ठीक है ना। देखिए ऑथर के बारे में क्या करा है कि ऑथर का जो जन्म हुआ था 1840 से लेके 1897 तक, जन्म से मृत्यु का थोड़ा सा डेट दिया है, ये सब डेट याद मत करिएगा, बस समझने के लिए कि 1840 से लेकर अठारह सौ सत्तानवे के बीच में रहे थे, ठीक। Was a French novelist and short story writer, एक फ्रेंच नोवेलिस्ट थे और क्या थे, शॉर्ट स्टोरी मैंने कहानी वगैरह लिखते थे छोटा मोटा, ठीक है। The last lecture set, last lesson set in the day of Franco Persia war 1870, देखिए थोड़ा सा इसको अंडरलाइन करिएगा, 1870 टू 1871, 1870 से लेकर 1871 के बीच में एक युद्ध हुआ था, उस युद्ध का नाम था फ्रैंको पर्सिया वार। फ्रैंको मैंने फ्रांस और पर्सिया मैंने पर्सिया कंट्री था, तो पर्सिया में पहले पोलैंड भी आता था और जर्मनी भी आता था, कुछ कुछ ऑस्ट्रिया का पार्ट आता था, उसी को पर्सिया बोलते थे। तो पर्सिया और फ्रांस में युद्ध हुए थे कब, 1870 से 1871 के बीच में। तो उसी युद्ध के बैकग्राउंड में इस स्टोरी को लिखा गया है, ठीक, set in the day of, उसी जब, जब युद्ध हुआ था तो उसी दिनों में इसको लिखा गया है। In which the France was defeated by Persia, जिसमें फ्रांस हार गया था, किसके द्वारा, पर्सिया के द्वारा फ्रांस हार गया था, डिफीटेड मैंने हारा गया था, ठीक। लेड बाय बिस्मार्क, मैंने बिस्मार्क वहाँ पे हेड, मैंने क्या बोलते हैं, पर्सिया का हेड थे, उन्हीं के द्वारा लेड किया जा रहा था और उसके मतलब उसी के संदर्भ में फ्रांस हार गया था युद्ध में, ठीक। Persia then consist of the what are what now are the nation of the Germany, Poland, part of Austria. देखिए उस समय जो पर्सिया था, तो आज के जो जर्मनी हो गया ना, पोलैंड हो गया, जो पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया का कुछ कुछ भाग हुआ, तो यही तीनों को मिला के उसमें क्या बनते थे, सॉरी मेरे दोस्त इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं। तो अभी का जो, चलिए ठीक है, अभी का जो क्या बोल, उस समय का जो पर्सिया था, तो अभी का जर्मनी, पोलैंड और पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया मिलकर बनते थे, तो वही थोड़ा सा देख लिए। आगे देखिए, यहाँ तक हो गया ना। इन दिस स्टोरी, इस स्टोरी में हम लोग क्या पढ़ेंगे, देखिए क्या पढ़ने जा रहे हैं। The French district of Alsace, देखिएगा अल्जाक एंड लोरेन दो डिस्ट्रिक्ट है किसका, फ्रांस का, है passed in the Persian hand, जो कि पर्सिया के हाथों में चला जाता है। कैसे, कौन कौन, अल्जाक एंड लोरेन, याद रखिएगा अल्जाक एंड लोरेन दो डिस्ट्रिक्ट हैं किसका, पर, फ्रेंच के, कहाँ चले जाते हैं, पर्सिया के हाथ में चले जाते हैं, क्योंकि पर्सिया हरा देता है फ्रांस को, ठीक है। Read the story to find out what effect this had on life at school. इसको पढ़िए और पढ़ के आप कंक्लूजन निकालिए कि क्या प्रभाव पड़ते हैं और स्कूल लाइफ पे, मैंने बच्चों पे स्कूल का जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है ना। तो स्टोरी को पढ़ेंगे तो उसके बाद हम लोग का क्लियर होगा। तो ऑथर के बारे में आपको एक एक लाइन, एक एक वर्ड और थोड़ा सा स्टोरी का बैकग्राउंड भी बता दिया है। तो चलिए हम लोग line by line स्टोरी को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए, ठीक है। चलिए एक सेकेंड, चलिए जय माँ सरस्वती को नाम लेके स्टार्ट करना है हम लोग को सब कुछ। चलिए, I started for school very late that morning and was in the great dread of scolding. उस दिन मैं, कौन, देखिए यहाँ पे दो चीज़ होंगे, एक नैरेटर एक राइटर। राइटर जो स्टोरी को लिखे है अल्फोंस डूडेट, और नैरेटर एक फ्रेंच लड़का है। तो नैरेटर जो लड़का है फ्रेंच, तो वही हम लोग का स्टोरी को सुना रहा है, स्टोरी को कहा, कहने वाला जिसको नैरेटर बोलते हैं। तो यहाँ पे स्कूल जो जा रहा है नैरेटर जा रहा है, नैरेटर कौन है, फ्रेंच है, और राइटर कौन है, अल्फोंस डूडेट। वो लिखे हैं लेकिन इसको सुना कौन रहा है, एक स्टूडेंट है, उस स्टूडेंट का फ्रेंच नाम है तो फ्रेंच ही सुना रहा है। तो फ्रेंच बोल रहा है कि मैंने लेट स्टार्टेड स्कूल जाना वेरी लेट मॉर्निंग उस दिन स्टार्ट किया था, थोड़ा सा लेट हो गया था। इन कैसे, in the great dread of scolding, scolding मैंने डरा हुआ भाई, तो कैसा भय था, डर था, कैसा, डांट का, पूरा डरा हुआ था, स्कूल जाना था, लेट था लेकिन डरा हुआ था। क्यों, स्पेशली बिकाऊ जैसा, इसलिए डरा हुआ था। मिस्टर एम हेमेल, देखिए टीचर का नाम है, ठीक। तो Mister M Hamel had said that he would question us on participles. Mister M L हमको क्या दिए थे, क्वेश्चन दिए थे और बोले थे कि इसको पढ़ के आने के लिए। क्वेश्चन किस पे था, पार्टिसिपल्स। पार्टिसिपल्स ग्रामर का एक पार्ट है, तो उसी पे क्वेश्चन दिए थे, जिसको डर था, याद नहीं किया होगा, पढ़ा नहीं होगा, तो उसी के डर में थोड़ा सा जा रहा था। And I did not know the first word about them. Participle हमको दिया गया था पढ़ने के लिए, एम हेमेल बोले थे that he would question us on participle, लेकिन हमको पार्टिसिपल का एक भी वर्ड याद नहीं है, एक भी वर्ड याद नहीं है, तो डरा हुआ रहेगा। तो वही ग्रेट ड्रेड ऑफ स्कोल्डिंग, मैंने काफ़ी डरे हुए, मतलब पूरा डर के साथ अंदर एंट्री किया, मतलब जा रहा था, ठीक है ना। आगे देखिए, फॉर ए मोमेंट, कुछ क्षणों के लिए, आई थाउट, मैंने सोचा क्या, of running away and spending the day of क्या, आउट ऑफ डोर। मैंने सोचा कि आज भाग जाते हैं और spending the day out of door, और दिन भर मतलब दरवाज़ा से बाहर ही दिन भर बाहर घूमते हैं और स्कूल नहीं जाते क्योंकि याद नहीं किए हैं, लेट हो गया है, इतना लेट हो जाए, थोड़ा डरा हुआ था, तो इसको लगा कि चले भाग जाते हैं दिन भर, स्कूल क्या जाना है, ठीक, ऐसा माइंड में सोच रहा था, ठीक। इट वाज सो वार्म, ये बहुत ही गर्म, सो ब्राइट, कौन, डे, दिन क्या था, पूरा बोला कि दिन भर बाहर रहेंगे, बहुत ही गर्म है, बहुत ही वार्म है, ब्राइट चमक रहा है, तो वहीं चलेंगे। द बर्ड वेयर क्या, chirping at the edge of the woods, जो बर्ड्स है ना, तो क्या बोलते हैं, एड्स ऑफ द वुड्स, यानी कि जंगल के किनारा पे देखा जा रहा है कि सब लोग ची, ची, चिड़िया जो है ना चिचिहा रही है, ठीक।
And in the open field back of the sawmill, open field पूरा खुला मैदान में, बैक ऑफ सामिल, सामिल कहने का मतलब मेरे दोस्त यहाँ पर लकड़ी काटने वाला मशीन होता है ना, तो उसी को सामिल कहा जाता है। जहाँ पर लकड़ी ड्रिलिंग हो रहा था, कटा रहा था, उसके पीछे में देखा गया ना, खुले मैदान में क्या देखा गया, the Persian soldier were drilling, जो पर्शियन के सिपाही लोग थे वह ड्रिलिंग कर रहे थे, ड्रिलिंग मतलब लकड़ी को ऐसे काट रहे थे, ठीक ठीक है। आगे देखिए एक सेकेंड, हाँ ड्रिलिंग कर रहे थे, ठीक। इट वाज, एक सेकेंड, हाँ चलिए ठीक है। It it was all much more tempting than the rule of participles. यह सब जो बाहर का दृश्य देख रहे थे पूरा ब्राइट था, पर्शियन सोल्जर देख रहे थे, बैक ऑफ शामिल पीछे के सब अपना काम कर रहे हैं, तो बहुत बहुत सारा क्या था, टेम्पटिंग था। टेम्पटिंग मैंने होता है लुभाना, तो ये सब हमको ज़्यादा लुभा रहा था किसके प्रति, एज पार्टिसिपल, मैंने पार्टिसिपल से ज़्यादा हम लोग ये सब लुभा रहा था। तो क्यों पार्टिसिपल जाए स्कूल में याद भी नहीं किए हैं, तो बाहर ही क्यों ना घूमते हैं, बाहर ही कितना अच्छा अच्छा दृश्य है। तो यही सब सोच के जो राइटर है, सॉरी मेरे दोस्त, जो नरेटर है यानी कि फ्रेंच जो स्टूडेंट है स्कूल जा रहा है, तो वही हम लोग को बता रहा है कि हमको लग रहा है कि नहीं बस बाहर बाहर घूमे, बाहर कितना अच्छा मौसम है, इस प्रकार, ठीक। But I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास शक्ति था, पावर था, टू रेसिस्ट मैंने रोकने के लिए, and hurried off to school, लेकिन मेरे पास ताकत था, मैंने सोचा कि नहीं नहीं ये सब नहीं करना है, अपने आप को रोके और जल्दी से जल्दी स्कूल भागना स्टार्ट किए। ह्यूरिड ऑफ मैंने पूरा तेज़ी से स्कूल चला गए, मतलब स्कूल जाने लगे, ठीक है। आगे देखिए, when I pass the town hall, देखिए जब वो टाउन हॉल को पास किया, there was a crowd in the front of the bulletin board. याद रखिएगा सब बोर्ड को याद रखिएगा, टाउन हॉल, बुलेटिन बोर्ड। तो बुलेटिन बोर्ड क्या है, एक ऐसा बोर्ड था ना जहाँ पे कोई भी न्यूज़ वगैरह हमेशा आते रहते थे, कोई भी युद्ध से रिलेटेड, मान लीजिए पर्सिया क्या बोलते हैं, फ्रांस का युद्ध हो रहा था, तो युद्ध के बीच में कोई भी न्यूज़ सूचना आते थे ना, तो ये बुलेटिन बोर्ड पे मतलब रखा जाता था या दर्शाया जाता था, वहीं से मतलब इन्फॉर्मेशन आता था, ठीक है। तो वहाँ पे बहुत सारे भीड़ लगे हुए थे, क्राउड थे, ठीक है। आगे देखिए, for the last two years all the bad news, देखिए पिछले दो सालों से जितने भी गंदा गंदा यानी बुरा न्यूज़ था, हैड कम फ्रॉम देयर, मैंने वही बुलेटिन बोर्ड से, मैंने कि टाउन हॉल से सारा न्यूज़ आता था। एंड क्या क्या था, द लोस्ट बैटल, मैंने युद्ध में क्या क्या खोया लोग, ठीक है। The draft order of the commanding officer, कोई ऑफिसर जो ऑर्डर देता था ना उसका ड्राफ्ट आता था। And I thought to myself without stopping, मैं बिना रोके सोचा कि what can be the matter now, मैंने मतलब वहाँ पर रुके नहीं, सोचा कि क्या मैटर हो सकता है, क्यों इतना भीड़ लगा हुआ बुलेटिन बोर्ड के पास, यहाँ पे तो हमेशा बैड न्यूज आते रहता है युद्ध से रिलेटेड, ऐसा ही कुछ होगा, पता नहीं क्या मैटर होगा, ऐसे सोच के थोड़ा सा आगे की ओर बढ़ा, ठीक है। और देखें, <clears throat> चलिए ठीक है, आगे देखते हैं। देन तब क्या हुआ, I hurried by the as fast as I could go, मतलब जितना हमसे तेजी मतलब हो सकता था उतना तेजी से मैंने भागना कोशिश किया, मैंने भागा। एंड द ब्लैक स्मिथ, जो ब्लैक स्मिथ वाचर जिसका नाम था, ब्लैक स्मिथ समझते हैं ना, लुहार, वाचर जो होता है, तो उसका नाम था वाचर ब्लैक स्मिथ का। हु देयर वहाँ पर था, with his apprentice and reading the bulletin called. और देखिए बुलेटिन बोर्ड पे जो न्यूज़ था तो न्यूज़ को पढ़ रहा था, कौन पढ़ रहा था, ब्लैक स्मिथ। ब्लैक स्मिथ का क्या नाम था, वाचर। किसके साथ था, there with his apprentice. Apprentice में चेला होता है, तो अपने चेला के साथ वहाँ पर न्यूज़ पढ़ रहा था, ठीक। एंड कॉल्ड आफ्टर मी, थोड़ा देर बाद मुझे बोलता है, क्या बोलता है, डोंट गो फास्ट, मतलब बहुत तेज़ तुम मत जाओ, सो फास्ट बब, बब का मतलब स्टूडेंट होता है तो स्टूडेंट को बब बोलता है, या बच्चा मतलब प्यार से बोला कि don't go fast so bub, मतलब तुम इतना तेज़ी से मत जाओ, you will you will get to your school in plenty of time, तुम्हें स्कूल में बहुत सारे टाइम मिलेंगे, क्यों इतना स्पीड जा रहे हो, ठीक ना, मतलब you will get to your school in the plenty of time, मतलब तुम्हें स्कूल जाने में बहुत सारा समय मिलेंगे, तुम इतना तेज मत जाओ, आराम से स्कूल जाओ, ठीक। I thought he was making fun of me, हमें लगा कि ऐसा हमसे मजाक कर रहे हैं, एक तो मैं लेट हो गया हूँ, अब बोल रहा है कि तुम लेट मतलब रनिंग में मत जाओ, तुमको क्या होगा, बहुत सारे टाइम मिलेंगे, तो मजाक कर रहा है। हम, हम स्कूल लेट से जा रहे हैं, हमको कोई बोल देगा रास्ता में मेरे दोस्त कि तुम मत जाना, बहुत टाइम है अभी, तो समझेंगे ना कि मजाक कर रहा है, तो ये भी सोच रहा है ना कि हम पे मजाक इन लोग दोनों कर रहे हैं, तो इनको लगा फन कर रहा है, मजाक कर रहा है मेरे ऊपर, ठीक। And reach Mister Hamel little garden all out of breath, मतलब पूरा तेजी से सांस लेते हुए मिस्टर मतलब जो एम हैमल थे उनके गार्डन के पहु-, मतलब गार्डन के पास पहुंच गया। स्कूल के पास में गार्डन होगा तो वही गार्डन के पास पहुंच गए थे, पूरा तेजी से सांस लेते हुए दौड़ते हुए भागे थे, ठीक है, क्योंकि लेट मॉर्निंग स्टार्ट किए थे जाना तो लेट हो गया था। यूजुअली आमतौर पे क्या होता है, व्हेन द स्कूल बिगन, जब स्कूल स्टार्ट होता है, there was a great bustle, काफ़ी शोरगुल होते रहता है वहाँ पे, which could be heard out in the street, मतलब पूरा आवाज़ होते रहता है जो कि स्ट्रीट यानी गली में भी सुनाते रहता है। And opening and closing desk को कोई लेकिन बच्चा लोग खोलते रहता है, क्लोज करते रहता है, जो डेस्क बेंच होता है ना स्कूल में, उसी को डम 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 आवाज़ करते रहता है। And lesson repeated in unison, lesson repeated in unison का मतलब कि सब एक जोर से मतलब पूरा तेज़ी से एक साथ होता है ना रिपीट करना, तो सब एक साथ स्टूडेंट पढ़ते हैं, तो यही सब आवाज़ जो है ना जो वेरी लाउड काफ़ी तेज़ रहता था। विथ आवर हैंड ओवर क्या है our ears to understand better, अपने हाथों को ऐसे कान पे रख के और समझने के लिए मैंने अच्छा से समझ में आया तो हम लोग सुनते रहते थे, काफ़ी आवाज़ होते रहता था, सारा आवाज़ गली में सुनाई देते रहता था, मैंने काफ़ी एकदम शोरगुल होते रहता था, मैंने आमतौर पे ज़्यादातर देखा जाता ऐसा होते रहता था। And teacher great ruler rapping on the table, जो टीचर थे अपना एक रूलर जो हाथ में लेके होता है लोहा का कोई अथी टाइप के, तो उसको लेके ऐसे मतलब पीटते रहते थे टेबल पे, ठीक है ना। But now it was all so still, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, आज बिल्कुल ही शांत था, ना ही बच्चे एक साथ रीडिंग कर रहे थे, ना ही बेंच डेस्क का आवाज़ आ रहा था, ना ही हम लोग का कोई साउंड ऐसा सुना रहा था, काफ़ी शांत था, ना ही टीचर कोई अपना जो होता है ना टेबल पे पटकना अपने स्ट्रिक को, तो ऐसा कुछ नहीं कर रहे थे, पूरा शांति था क्लास में, पता नहीं ऐसा क्यों था। And I had counted on commission, counted on मैंने होता है पास होना मतलब चले जाना, on commission to get my desk without being seen, ऐसे होते रहता था ना तो मैं आराम से चले जाता था हल्ला, देखिए ऑन कॉमोशन का शोरगुल आवाज़ होते रहता था ना, तो मैं उसी के अनुसार क्लास में भेज जाता था, कोई नहीं, विदाउट बीइंग सीन, मतलब कोई हमको देखता नहीं था, आराम से क्लास में चल जाते थे। लेकिन बट ऑफ कोर्स That day the everything had क्या to be quiet and the Sunday morning has Sunday morning. लेकिन उस दिन क्या था, बहुत ही हर हर कोई शांत था, जैसे कि संडे का मॉर्निंग है। संडे का मॉर्निंग कहने का मतलब कि एकदम कोई क्लास ही नहीं चल रहा है, पूरा सुनसान है, तो वैसा उस दिन था। पहले तो मैं हल्ला होता था उसी के बीच में घुस जाता था, चलो आई हैड काउंटेड और मैंने पास्ट ऑन, मैंने मैं चला जाता था किस पे, हल्ला होते हल्ला के मतलब बीच में ना हो शोरगुल हो रहा है, बच्चा स्टूडेंट हिल गया, कोई ध्यान नहीं दिया, तो वैसे होते रहता था। लेकिन आज क्या संडे मॉर्निंग की तरह, ये सब एम सी क्यू में क्वेश्चन देगा कैसे सिचुएशन था, तो संडे के मॉर्निंग था उस दिन, मतलब ऐसा सिचुएशन क्लास में बन गए थे, पूरा शांत था। Through the window I see my classmates, मैं दूर से ही देखा, विंडो खिड़की के जरिए देखा कि मेरा क्लासमेट लोग क्या है, ऑलरेडी इन देयर प्लेस, वे सब अपने अपने प्लेस से बैठे हुए हैं। And M Hamel walking up and down with terrible iron ruler under his arms, अपने आर्म में से जो भयानक जो आयरन का रूलर था उसको लेके मिस्टर एम हैमेल जो टीचर थे हमारे, वे अप एंड डाउन पूरा क्लास में ऊपर नीचे टहल रहे थे, घूम रहे थे। And I had open the door, मैंने दरवाज़ा को खोला, and go in before everybody, मैंने सभी बिफोर मैंने यहाँ पे पहले नहीं, बिफोर मैंने सामने भी होता है, तो सभी के सामने मैंने दरवाज़ा खोल के वहाँ पर पहुँच गया। ठीक, आगे देखिए, कह रहा है कि you you can imagine how I blushed and how I frightened I was. तुम सोच सकते हो, नरेटर बोल रहा है कि हाउ कैन आई, तुम इमेजिन कर सकते हो how how I blushed and how frightened I was, मतलब मैं कितना ब्लश्ड हूँ, शर्मिंदगी महसूस कर रहा हूँ और कितना मैं डरा हुआ हूँ। शर्मिंदगी इसलिए महसूस कर रहा था क्योंकि मैंने पार्टिसिपल का एक भी वर्ड याद नहीं किया था, और फ्राइटनेड भी इसीलिए था कि सॉरी मेरे दोस्त, ब्लश्ड शर्मिंदगी इसलिए कर रहा था कि मैं लेट स्कूल पहुंच रहा था, और फ्राइटनेड डरा हुआ इसलिए था क्योंकि पार्टिसिपल का एक भी वर्ड मैंने याद नहीं किया था। तो तुम सोच सकते हो उस दिन मैं कितना डरा हुआ था और साथ ही साथ कितना शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। इनका माइंड में चल रहा है किसका, नरेटर का। नरेटर कौन है, फ्रेंच। फ्रेंच कौन है, एक लड़का का नाम है, स्टूडेंट का नाम है। ठीक है, आगे देखिए। <clears throat> बट नथिंग हैपेंड, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। एम एम सेमी सामी मुझे देखे एंड सेड वेरी काइंडली, और आसानी से बोले, go to your place quickly little Franz, प्यारे बच्चे फ्रांस, तुम अपने प्लेस पे, मतलब अपने स्थान पे शांति से चले जाओ। ठीक है, एंड वेयर क्या है, go to your place quickly, हाँ जल्दी से जाओ लिटिल फ्रांस। ठीक, we were beginning without you, we were beginning without you कहने का मतलब कि हम लोग तुम्हारे बिना ही स्टार्ट करने वाले थे, स्टार्ट करने जा रहे थे। ठीक है ना, we were beginning without you मतलब बिना तुम्हें, बिना तुम्हारे ही हम लोग स्टार्ट कर रहे थे, तो तुम आ गए तो जल्दी से अपने क्लास पे जाओ, जाकर बैठो सीट पे। ठीक, I jumped over the bench, मैंने बेंच के ऊपर से छलांग लगाया, and sat down at my desk, छलांग लगा के अपने जाकर डेस्क पे बैठ गया। ठीक, not till then when I had go to little over my fright and I did see that our teacher had on क्या है beautiful green coat and frilled, देखिए थोड़ा सा एक सेकेंड, फ्रिल्ड क्या है, a shirt and little black silk cap all embroidered that never would accept। थोड़ा सा आगे बढ़ गए ना, कहाँ थे, एक एक वर्ड समझते, ज़्यादा पढ़ देंगे तो समझ में नहीं आएगा। एक सेकेंड, चलिए यहाँ थे बेंच पे बैठ गए थे, कहाँ थे, हाँ नोट, नोट टिल देन, तब तक नहीं, when I had got a little over my fright, मैंने मैं अपने डर पे थोड़ा सा, मैंने हमको रिलैक्स टाइप का हुआ, मैंने थोड़ा सा प्राप्त किया, थोड़ा सा रिलैक्स हुए, तब तक, तब तक थोड़ा सा रिलैक्स महसूस किया। एंड डिड आई सी, फिर मैंने देखा that our teacher had on his beautiful green coat, जो हमारे टीचर थे वो एक सुंदर ब्यूटीफुल ग्रीन कोट पहने हुए थे, याद रखिएगा। एंड फ्रिल्ड, यहाँ पे पूछता है कैसा कोट था उनका, तो ग्रीन था, ठीक है। एंड फ्रिल्ड मैंने होता डेकोरेटेड, सजाया हुआ कैसा था, शर्ट था। And a little black silk cap, मतलब काला रंग का कैप। देखिए एग्जामिनेशन में जब मैं लिख रहा था Class 12 में, तो ब्लैक यहाँ पे सिल्क कैप है ना, तो मैं ब्लैक कोट लिख दिया था। जो शर्ट है ना, शर्ट के बारे में बोल दिया था ना कि ब्लैक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा याद रखिए, बहुत हमेशा पूछता है। जो कोट है, देखिए कोट इनका कैसा कोट आमतौर पर ब्लैक होता है, तो मैंने ब्लैक लिख दिया था, लेकिन कोट कैसा था, कोट ग्रीन था, याद रखिएगा, ब्यूटीफुल ग्रीन कोट था, ठीक। थोड़ा सा मैंने मिस्टेक किया था, आप लोग मत करिएगा। और यहाँ से हमेशा पूछता है उनका कैसा शर्ट था, कैसा टोपी था, कैसा क्या रंग था, तो तीनों को याद रखिएगा, ठीक है। एमसीक्यू है तो फिक्स पूछेगा ही पूछेगा। तो उस दिन क्या किए थे हमारे टीचर, कैसा ग्रीन कोट पहने हुए थे, and his frilled, uh, frilled, frilled, frilled shirt, मतलब एकदम लहरदार शर्ट था, एकदम डेकोरेटेड सजाया हुआ शर्ट पहने हुए थे। And little black silk cap, silk cap पहने हुए थे, जो लिटिल छोटा सा काला रंग का कैप था, टोपी था। तो क्या क्या पहने हुए थे, एक फ्रिल्ड शर्ट था और कैप था और ग्रीन कोट था, ठीक है। ऑल एम्ब्रॉयडेड, मैंने सारे पे कढ़ाई किया हुआ था, कढ़ाई होता है ना, तो कढ़ाई किया हुआ था। That he had never wore except on inspection and prize days, जो कि वह कभी नहीं पहनते थे एक्सेप्ट किसको छोड़कर, on prize expansion the inspection and prize day, वो कभी नहीं पहनते थे दो दिन छोड़कर। पहला इंस्पेक्शन के दिन जब जांच होता था क्लास में, कोई मतलब जांच करने आता था तब, या फिर जब प्राइज वितरण हो, होता था ना तो उसी दिन, यही दो दिन पहनते थे और कभी नहीं पहनते थे। लेकिन आज क्यों पहन के आए थे, इनका माइंड में थोड़ा सोचने लगे। Beside the whole school seem to strange, और इसके साथ ही सारा स्कूल हमको अनजान लग रहा था, अजनबी की तरह लग रहा था। एंड सोलेम मैंने होता है एकदम शांत, तो पूरा शांत लग रहा था, अनजान लग रहा था। और हमेशा दो ही दिन पहनते थे, ये कभी नहीं पहनते थे दो दिन को छोड़कर, बस इंस्पेक्शन के दिन एंड प्राइज डे के दिन आज पहने हुए थे। पूरा क्लास एकदम शांत शांत था, सब हमें अनजान टाइप के लग रहे थे। But that thing was surprise me most was to see, लेकिन सबसे ज़्यादा हमको सब, सब मतलब सरप्राइज करने वाला जो दिन था, जो वहाँ पे जो थिंग्स थे, क्या थे, on the back benches that, that were always empty, जो पीछे का बेंच था हमेशा खाली रहता था। तो आज हमको काफ़ी सरप्राइज किया, सबसे ज़्यादा सरप्राइज वही बेंच किया, पीछे वाला बेंच। उसमें क्या था मेरे दोस्त, the villager people sitting quickly, uh, quietly little our क्या सेल्फ, जैसे हम लोग बैठते हैं ना उसी प्रकार से उन लोग बैठे हुए थे। लास्ट बेंच हमेशा खाली रहता था, लेकिन आज गांव के लोग वहाँ पे बैठे थे। विलेजर पीपुल, मैंने वही विलेज पीपुल कहने का मतलब कि गांव के लोग, सिटिंग क्वाइटली एकदम शांत से, लाइक आवर सेल्फ, मतलब कि हम लोग जैसे खुद से बैठते थे ना तो वैसे उन लोग बैठे हुए थे। एज ए स्टूडेंट, कौन, गांव के लोग। ओल्ड हाउजर आए थे। हाउजर कहने का मतलब क्या होता है ना कि किसी का नाम एक समझिए कि एक तरह से सरनेम होता है हाउजर, तो हाउजर पुराना हाउजर आया हुआ था।
With his three corner hat. जो हाउजर था तो हाउजर के पास कैसे हैट थे, थ्री कॉर्नर हैट। देखिए one corner, two corner, three corner, तो थ्री कॉर्नर हैट थे इसके पास, क्या बोलते हैं, या इसको भी कॉर्नर कह सकते हैं, जो भी कहिए। तो हाउजर के पास था, एक सेकंड वीडियो कितना बड़ा हो रहा है, चलिए इक्कीस में आधा घंटा का बनाएंगे, part 1 part 2 में खत्म करेंगे। चलिए जहाँ तक होगा, मैं सोचता हूँ कि एक एक वर्ड एक एक लाइन को आराम से एक्सप्लेन करें ताकि आपको समझने में दिक्कत हो जाए। आप पढ़ें तो आपको लगे कि नहीं ये भैया बताए थे, इसका मतलब यही होता है। और जो वर्ड मीनिंग जहाँ पे फंसते हैं वहीं पे उसको बस पेंसिल लगाइए। मान लीजिए आपको क्या बोलते हैं, मान लीजिए क्रॉस में नहीं पर यहाँ पे इसे टिक लगाइए, यहाँ पेंसिल से लिख लीजिए, तुरंत लिख लीजिएगा ना तो याद हो जाएगा। वैसे याद होता है, वो स्टोरी भी समझ में आ जाएगा और वर्ड मीनिंग भी याद हो जाएगा। तो वैसे करिएगा तो बहुत अच्छा है, नहीं तो बार बार पढ़िए याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। ठीक है, मैं ध्यान से उसको पढ़िएगा ना तो वैसे भी हो जाता है। कि मैं तो ज़्यादातर बुक वगैरह डिक्शनरी से ही पढ़ता था, सोशल साइंस बुक हो, कोई भी बुक हो, क्लास 8 में हर समय, तो वैसे पढ़िएगा ना तो याद हो जाता है। तो कहाँ थे मेरे दोस्त, अ, थोड़ा सा, थोड़ा सा और थोड़ा बहुत पढ़ेंगे। थ्री कॉर्नर है, हाउजर आया हुआ था, ठीक है। देखिए सब स्टोरी को आराम से समझिएगा, कहीं दिक्कत होगा हमसे पूछिएगा, मैं तुरंत रिप्लाई देने का तैयार हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है ना। चलिए, द फॉर्मर मेयर, पुराने जो रिटायर मेयर थे, फॉर्मर पोस्ट मास्टर थे, जो भूतपूर्व पहले के पोस्ट मास्टर थे, वो सब, सेवरल अदर और सब आए थे, सब बैठे हुए थे पीछे लास्ट बेंच पे। एंड एवरीबडी लुक्ड सैड, देखिए सभी लोग उदास दिख रहे थे, ठीक है मेरे दोस्त। आगे देखें, and Hauser brought an old primer. जो हाउजर था क्या लाया था, ओल्ड प्राइमर। प्राइमर करने मतलब एक भजन किताब का बुक होता है, तो वही किताब वाला बुक लेके आया था जो काफ़ी पुराना था। पूछ सकता है एमसीक्यू में कि हाउजर क्या लेके आए थे, तो ओल्ड प्राइमर लेके आया था। And thumbed at the edge, और उसके एज पे क्या हुआ था, थम्बेड, इस मोटा मोटा मतलब कवर किया हुआ था एक तरह से किनारे पे। And held it open on his knee, अपने जो घुटने पे उसको ऐसे करके पकड़ा हुआ था, ओपन करके हेल्ड किया हुआ था। विथ हिज द ग्रेट, क्या spectacles lying across the pages, मैंने अपने चश्मा से उसको पढ़ रहा था, अपने घुटने पर रख के, और उसको क्या कर रहा था, रीड कर रहा था। कौन, हाउजर। देख लिए। विल आई वाज वंडरिंग, जब हम ऐसा सोच रहे थे, विचार कर रहे थे अबाउट इट, और इसी सब के बारे में जब सोच रहे थे क्या जैसा क्यों है इतना सन्नाटा, टीचर अपने स्पेशल ड्रेस में आए हुए हैं, गांव के लोग आए हुए हैं, सब कुछ सोचने वाला बात था। तो वैसे ही के बारे में जब सोच रहा था, विचार कर रहा था, M Hamel mounted on his chair, M Hamel थे अपने चेयर पे आकर बैठ गए। And in the same grave and gentle tone, एकदम शांत भाव से एंड जेंटल विनम्रता से क्या बोले, अभी एक सेकंड में सेम ग्रेव मैंने उसी टोन में, ग्रेव का मतलब जेंटल टोन, उसी ग्रेव उसी अंदाज में बोले, एकदम विनम्र से बोले, क्या बोले, which he had use to me, जो क्या सेड, कैसे बोले, माय चिल्ड्रेन, मेरे प्यारे बच्चों, हैड यूज टू मी, जैसे कि हमेशा बोलने के लिए बोलते हैं तो वैसा ही बोले, क्या बोले, माय चिल्ड्रेन, हमारे बच्चे, मेरे बच्चे, this is the last lesson. देखिए ध्यान दीजिए, लास्ट लेसन आ गया, जो हेडिंग है तो हेडिंग यहाँ पे आ गया। आप भी लाइएगा कैसे हेडिंग से चैप्टर में हम लोग डील कर रहे हैं।
मेरे प्यारे बच्चों, क्या है, this is your last lesson I shall give you. अब ऐसा कोई सुनेगा कि हमारे टीचर बोल रहे हैं आज तुम्हारा लास्ट क्लास है, आज के बाद मैं तुमसे क्लास नहीं लूँगा, तो सोच रहे हैं ना कैसा माइंड में बीतता है। थोड़ा सा इमोशनल स्टोरी भी है कि जो स्टूडेंट जो टीचर्स इतना सालों से लगा हुआ था, चालीस सालों से, चालीस साल से पढ़ा रहे थे, उनसे आज बोलते हैं कि आज तुम्हारा last lesson, आज के बाद तुम घर जाओगे। तो देखिए आगे क्या होता है। The order had come from Berlin, ठीक मारिएगा, बर्लिन से एक ऑर्डर आया था। बर्लिन क्या है, बर्लिन जर्मन क्या बोलते हैं, जर्मन का राजधानी है, याद रखिएगा बर्लिन। तो वहीं से एक ऑर्डर आया था, क्या आया था, to teach only the German in the school of Alsace and Lorraine. Alsace and Lorraine जो डिस्ट्रिक्ट था, ये दोनों डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज पढ़ाया जाता है, पढ़ाया जाएगा, जिस लैंग्वेज का नाम है जर्मन। सिर्फ और सिर्फ जर्मन लैंग्वेज पढ़ाया जाएगा, ऐसा ऑर्डर बर्लिन से आया हुआ है, यही सर बोलते हैं। और आगे बोलते हैं the the new master come tomorrow, कल क्या है नए मास्टर आ जाएंगे। और this is your the last French lesson, यह तुम्हारा लास्ट फ्रेंच lesson है। I want to be very क्या है अटेंटिव, मैं चाहता हूँ कि I want to you to be very attentive, मतलब तुम लोग काफ़ी एकदम अटेंशन लेकर ध्यान दे के आज का क्लास लो, क्योंकि लास्ट क्लास होने वाला है, कल नए टीचर आएंगे, ऐसा आदेश आ चुका है बर्लिन से। तो यही सब देखिए घटना घट रहा है मेरे दोस्त। And what a thunder clap these words were to me, जो नैरेटर था तो नैरेटर को जो वर्ड सुना तो वर्ड इसके प्रति एक वज्रपात के तरह जो होता है ना, थंडर क्लैप, गर्जा मलका देखते ना, तो वैसा इसको लगा। ये वर्ड सुना तो इसको एकदम लगा कि कहाँ से ऐसा गरज रहा है, कहाँ से मतलब पूरा आकाश होता है ना, थंडर क्लैप करना मतलब कि गरजना कहिए एक तरह से। तो ऐसा हुआ, लगा कि उफ काफ़ी चौंक गया ऐसा वर्ड सुनते ही। कौन नैरेटर, नैरेटर का नाम क्या है, फ्रेंच। फ्रेंच कौन है, एक स्टूडेंट है। एकदम स्टोरी माइंड में चलते रहना चाहिए कि नहीं भैया, ऐसे ऐसे बताए हैं तो ऐसे ऐसे स्टोरी एकदम सही से चल रहा है। ओह द व्रेच that was क्या they had put at of the town hall, वही कह रहा है कि देखिए एक सेकेंड, चलिए कहाँ थे, that that was thunder का हो गया। ओह द रिचेज, रिचेज कहना मतलब मनहूस होता है, मनहूस नहीं कहो घाटा में, मनहूस है क्या बे, तो ऐसा मनहूस that that was the what they had put up at the town hall. ओह वही टाउन हॉल पे छपा हुआ था, लग रहा है कि वही मनहूस हम लोग का न्यूज़ के बारे में बोल रहा था, जो कि बैड न्यूज़ छपा हुआ था। अब इसको माइंड में लगने लगा कि क्यों टाउन हॉल पे ऐसा भीड़ था, बुलेटिन बोर्ड पे ऐसा क्या न्यूज़ था, इसका माइंड में आने लगा था। आगे देखिए, माय लास्ट फ्रेंच lesson, यह मेरा लग रहा है कि लास्ट फ्रेंच lesson हो गया, आज के बाद मैं फ्रेंच नहीं पढ़ पाऊंगा। वाई, क्यों, I hardly knew how to write, अब लग रहा है कि मैं एकदम नहीं सीख पाऊंगा फ्रेंच lesson को लिखना, अब तो पॉसिबल है नहीं। I should never learn any more, अब इससे ज़्यादा भी कुछ नहीं सीख पाऊंगा। I must stop there, आज हमको छोड़ देना होगा, यहीं पर स्टॉप करना होगा। Then oh oh how sorry I was for nothing learn learning my lesson, अब अपने आप को सॉरी बोल रहा है, तो उसको महसूस हो रहा है कि अब कुछ नहीं बचा है मेरे lesson को सीखने के लिए, सब कुछ खत्म हो रहा है, लास्ट है। For seeking birds as और going slightly on the shore, मतलब सीकिंग मतलब बर्ड्स मतलब चिड़िया वगैरह का देखने लगा, एज किनारे पे चला गया, एग्स अंडा को देखने लगा, and going sliding on the shore, shore में होता है नदी, तो नदी के किनारे जो चिड़िया लोग घूर रहे हैं उस सबको देखने लगा। माई बुक मेरा किताब, दैट हैड सीम सच नाउसेंस, जो मेरा किताब था हमको बहुत ही बुरा लगता था, विल एगो कुछ समय पहले, सो हैवी टू कैरी ढोने में काफ़ी हमको मजबूत मतलब भारी लगता था। My grammar, my history, my history संत, वही सब बुक वगैरह के बारे में सोचने लगा, ग्रामर के बारे में सोचने लगा। एंड सीकिंग बर्ड्स, एक बर्ड्स के चिड़िया के बारे में सोच रहा है, अंडा वगैरह, एंड क्या है, और going slightly on the shore, वही नदी के बारे में जाते थे, कैसे कैसे क्या क्या करते थे सोचने लगा, किताब के बारे में सोचने लगा कि यह सब होता था, मैंने पढ़ाई करते करते भाग जाता था खेलने कूदने, तो वही सब सोच रहा ना कि नदी किनारे जाते थे, अब नहीं पढ़ पाएंगे, वो हिस्ट्री का बुक जो हमको बोरिंग लगता था, अब तो ये बुक हमको छूने को मतलब मन कर रहा है लेकिन फिर भी नहीं पढ़ने को मिलेगा, ये सब बारे में सोच रहा है मेरे दोस्त। And were old friends now that could क्या है कुडंट गिव अप, जो हमारा पुराना दोस्त है इनको मैं अभी छोड़ नहीं पाऊंगा, छोड़ नहीं पा सकता हूँ, अब कैसे क्या कर सकता हूँ। एंड एम हमेल टू, जो एम हमेल थे उनको भी the idea that was going away that I I should never see क्या सी हिम अगेन। अब ऐसा आइडिया इसको माइंड में चलने लगा कि मिस्टर एम हमेल उनको भी मैं दोबारा नहीं देख पाऊंगा, क्योंकि आज तो last lesson है, आज के बाद तो हम लोग का जर्मन पढ़ाई होगा, अब सब कुछ खत्म होने वाला है। और एक सेकेंड ठीक है, एंड क्या था, made him forget all around his ruler and क्या है and his cranky, I should never see again, उनको मैं कभी नहीं देख पाऊंगा। And made me forget all about his ruler and how cranky he was, वो कैसे थे हमको सब मतलब सब कुछ मैं भूल गया, ऐसे बात सुनते उनके बारे में सब कुछ भूल गया कि कितने क्रैंकी थे, मतलब कितने सख्त कितने कड़े थे, और साथ ही साथ आयरन रूलर के बारे में उनका था ना, सब कुछ मैं भूल रहा हूँ उनके बारे में। अब लग रहा है कि वो काफ़ी कितने अच्छे आदमी थे, मतलब केवल पॉजिटिव आ रहा है उसके माइंड में। पुअर मैन, ओह बेचारे आदमी, कौन, वही टीचर के बारे में बोल रहा है, मिस्टर क्या बोलते हैं एम हेमेल के बारे में बोल रहा है। Poor M poor man, it was in the honour of his the last lesson that he had put on his क्या fine Sunday clothes and I and now I understood, एक सेकंड मेरे दोस्त, I understood why why the old man of the village were sitting there. अब मैं समझ गया कि गांव के लोग वहाँ पर क्यों बैठे हुए हैं। तो देखिए एक लाइन ऊपर छोड़ दिया, क्या था इसको नहीं समझा पाया, एक सेकंड। last lesson क्या था, पुअर में in the honour of his last lesson, last उनके मतलब उनके रहते हुए last lesson पढ़े हम लोग। And that he had put on his क्या फाइन संडे क्लोथ्स, आज मतलब फाइन संडे क्लोथ मतलब जो संडे क्लोथ पहनते थे कभी कभी जांच वगैरह होता उस समय आते थे, पहने हुए थे। एंड now understood, इसलिए अब मैं समझ चुका हूँ कि गांव के लोग भी क्यों आए हुए थे। एंड Old man of the village क्यों बैठे हुए थे? There in the back of the room, room में पीछे क्यों बैठे हुए थे? It was because the very were sorry, they were sorry. ऐसा इसलिए कि उन लोग सॉरी बोलने आए थे, सॉरी बोलना चाहते थे। To that they had not gone to the school more. Sorry इसलिए बोलने आ रहे थे ना कि आज के बाद उन लोग भी स्कूल नहीं आएगा, क्योंकि स्कूल में कब्जा दूसरे कंट्री का हो जाएगा। It was their way to thanking of our master for his forty years of your faithful services. देखिए थैंकफुल करने को आए थे, धन्यवाद देने को आए थे अपने मास्टर को, जो कि चालीस सालों से वहाँ पे काम कर रहे थे, अपने सर्विस को दे रहे थे। कौन? वही मिस्टर एम हैमिल। तो याद रखिएगा कि चालीस साल तक काम किए थे, ठीक है ना, एम सी क्यू पूछ सकता था, ठीक है। And the showing their respect for the country that was there no more. अब ये भी दिखाने आए थे गांव के लोग कि अब हम लोग का कंट्री आज के बाद नहीं रहा, आज के बाद दूसरे के हाथों में चला गया, तो उसको कंट्री को रिस्पेक्ट देने आए थे, साथ ही साथ मिस्टर एम हैमिल को थैंकफुल देने आए थे और सॉरी बोलने आए थे। सॉरी इसलिए बोलने आए थे कि आज के बाद तो स्कूल हम लोग देख नहीं पाएंगे, तो जो भी हुआ तो हम लोग माफ़ी चाहते हैं और उनको धन्यवाद देना चाहते हैं और अपने सर्विस रिस्पेक्ट को कंट्री के प्रति दिखाना चाहते थे कि चालीस साल का सर्विस कैसे कैसे क्या बीता है मेरे दोस्त। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा मेरे दोस्त, आधा घंटा का बन चुका है, इकतीस मिनट का हो गया। तो बस आज इतना ही पढ़िए और बस आगे का जो भी बचा हुआ है ना तो इसको मैं अगले वीडियो में समाप्त कर दूंगा, इंड यानी कि खत्म कर दूंगा मेरे दोस्त। तो बस आज कुछ सीख पाए, कुछ समझ पाए तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो, जुड़ जाना है ताकि आगे भी पढ़ते रहें। Thanks for watching.